अगर आब होता है अगर आपने पफिछे क्या होता है आप पेली वीडियो के दिखा कि ऐसे वीडियो में पिकॆ है आउन में अर definis इस क्यों हुआ अगर कोई प्रॉब्लम पास्ट में अगर हो रही है तो उसके रीजन क्याते हैं क्यों हुआ क्यों हुआ है और क्या क्यों हुआ है और क्या क्यों हुआ है तो डियागनॉस्टिक में पता करते हो कि वह प्रॉब्लम दूबारा ना हो और वह रीजन्स फिर से प्रॉब्लम ना क्यों करें तो आप हमेशा याद रखिए कि जब भी प्रिस्क्रिप्टिव की बात आएगी आप फोर्कास्ट करोगे कि फ्यूचर में किस तरीके की डिसीजन हम ले सकते हैं ताकि वह प्रॉब्लम दुबारा से ना एक्जिस्ट करें लास्ट आपका प्रॉब्लम करें यह सारी चीज़ आप पता करते हुँ उसके रिजन क्या थे क्यों यह हुई है जो प्रॉब्लम आपके पास में एक्जिस्ट करी थी और भॉब्लम क्या साथ कि प्रिडिक्टिव अनलेटिक्स में आप फोर्कास्ट करते हों कि फूचर में हम कॉजिए डि से कोई प्रॉब्लम ना एक्षिस्स करें जो पास्ट में हुई थी तो वहां पर आप बेसिकली प्रॉर्कास्ट करते हो आप एक अंदाजा लगाते हो कि यह चीज़े नहीं होगी फूचर में अगर हम यह एक्षन लेंगे तो यहां पर बेसिकली आप रिजिस्ट कर रहे होते हो आप रेकमेंड कर रहे होते हो कि आपको इस तरीके के एक्षन लेने चाहिए डिसीजन लेने चाहिए ताकि फूचर में कोई मिस हैप ना हो चुके तो यह था आपका टाइस और क्लसिफिकेशन और बिजनेस अनाटिक्स अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो मेरे यह वीडियो लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो थाइंक यू सो मुच पर वाचिंग इस स्टे आउसम और स्टे हल्दी